तो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता है ये sugam vigyan class 8 का चैप्टर नंबर 11 है, ठीक है। और अभी हम लोग जो देखने वाले हैं वो बल की खोजबीन के बारे में देखने वाले, जो आपका किताब में ये टॉपिक है। इससे पहले हमने थोड़ा सा पढ़ा था अपकर्षण और अभिकर्षण के बारे में, और आज हम लोग ये देखेंगे और एक, एक टॉपिक और देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर से कीजिएगा और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए यहाँ पे बलों की खोजबीन में क्या क्या आपसे पढ़ना है। चूँकि हमने पहले बल के बारे में बात किया था, तो बल ऐसे एक प्रकार का ढकेल या खिंचाव है, ठीक है। या तो ढकेलेंगे तो वो, या तो खींचेंगे तो किसी वस्तु की इस प्रकार से हम लोग उसको स्थिति में, उसके स्थिति में परिवर्तन ला सकते हैं, ठीक है। तो बल एक प्रकार का ढकेल या फिर खिंचाव है, ठीक है, जिससे उसकी स्थिति में परिवर्तन किया जा सकता है या फिर परिवर्तन करने की कोशिश करते करता है, ठीक है। बल एक प्रकार का खिंचाव है या फिर ढकेल या खिंचाव है जो किसी वस्तु को, जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन लाता है या फिर लाने की कोशिश करता है। कोशिश करता है मतलब कि इससे देखिए डिफिनेशन आपको अच्छे से देना होगा। चूँकि अगर एक बड़ा सा पहाड़ है, ठीक है, बड़ा सा अगर पत्थर है जो अपने औकात से फाजिल है, ठीक है, तो हम लोग उसको ढकेल तो सकते हैं, बल तो लगा सकते हैं, बट वो हिलेगा नहीं, डोलेगा नहीं, ठीक है, उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं आएगा। लेकिन हमने कोशिश किया, हमने बल भी लगाया, ठीक है, तो वो बल तो लगा, ठीक है ना, लेकिन वो हिला नहीं। अगर हम लोग डिफिनेशन में बोलते हैं कि स्थिति में परिवर्तन लाते हैं, तो स्थिति में परिवर्तन लाते हैं तो मतलब कि कोई भी हो, जैसे दीवार है या फिर कुछ भी हो, उसको हम लोग बल लगाकर उसके स्थिति में परिवर्तन ला देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता है। जब अगर हमारे बल से अगर वो हटकर हो, मतलब ज़्यादा हो, तो फिर वो हिलेगा नहीं। इसीलिए हम लोग कोशिश करते हैं, ठीक है ना, बल भी लगाते हैं, ठीक है। तो ऐसा होता है, बल तो लगेगा ही ना। आपने कुछ भी, कुछ भी जैसे अगर ट्रक को अगर हम लोग ठेलेंगे तो वो थोड़ी ही हिलेगा, नहीं हिलेगा, लेकिन हमें एनर्जी तो लॉस हो गई, ठीक है ना। तो ये होता है। तो अब हम लोग बात करेंगे इस टॉपिक के बारे में। तो बल जो है ना, बल का अगर ऐसा ही मात्रा का अगर देखें, यानी फोर्स का, यानी बल का, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मात्रा का अगर देखें तो इसका होता है न्यूटन, ठीक है, जिसको एन से सूचित किया जाता है, ये इसका ऐसा मात्रक होता है, ठीक है। तो ये था इसमें खोजबीन के बारे में, ज़्यादा कुछ नहीं है। जैसे कि बल जो है, अगर ये छोटा सा वस्तु है, ठीक है, जैसे कोई भी कार्टून है, अगर वो खाली है तो उसको अगर हम लोग स्थिति में परिवर्तन लगाएं या फिर उस, उस पर अगर हम लोग बल लगाएंगे तो काफ़ी आसानी से उसको हम लोग इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर वो भरा होगा तो अभी जो हमने बल लगाया खाली बॉक्स में, उसके अपेक्षा में ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, तब वो हिलेगा, ठीक है, या फिर उसकी स्थिति में परिवर्तन आएगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि बल का जो प्रबलता होता है वो उसकी परिणाम से मापा जा सकता है, वस्तु की जो परिणाम होता है, ठीक है। परिणाम बोले तो एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं वजन, ठीक है, उसमें तो बल का जो प्रबलता है यानी कि जो ताकत है, ठीक है, शक्ति है जिसको बोल सकते हैं, तो उसको हम लोग माप सकते हैं उसकी परिणाम से, ठीक है। और अगर आगे हम लोग देखें, जैसे यहाँ पे परिणाम की बात हो रहा है और एक होता है दिशा। जैसे यहाँ पे बेसिकली अगर हम लोग समझ रहे हैं बल का प्रभाव, ठीक है, बल का प्रभाव, और अगर हम लोग इसकी बात करें बल का प्रभाव के बारे में, तो बल का प्रभाव या तो बल किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ला सकता है, ठीक है, पहला हुआ, और दूसरा हुआ कि उसकी दिशा में भी बदलाव ला सकता है, परिवर्तन ला सकता है, और तीसरा ये होगा कि बल किसी के आकार में भी परिवर्तन ला सकता है। जैसे अगर हम लोग कार्टून की ही बात करें, अगर खाली कार्टून है तो उसको ऐसे करेंगे तो वो उसके आकृति में, वैसे कागज़ है उसको हम लोग मोड़ कर उसके आकृति में परिवर्तन ला सकते हैं। गोल गेंद है, अगर वो पिचकने वाला जैसे होता है, उतना भी तो हार्ड नहीं होता है गेंद, जो हवा भरा हुआ होता है, तो उसकी स्थिति में परिवर्तन हम लोग ला सक मतलब उसके आकार में परिवर्तन ला सकते हैं। तो ये प्रभाव है, ठीक है। वैसे हम लोग देखें यहाँ पे इस बुक में जो भी लिखा हुआ उस पॉइंट के अगर आप बारे में बात करें तो यहाँ पे बात किया जा रहा है कि बल, जैसे कि हमने अभी बोला कि बल, बल का जो स्ट्रांगता है यानी कि जो प्रबलता है वो उसकी परिणाम से मापा जा मापा जा सकता है। दूसरी बात यह है कि अगर कोई वस्तु है, जैसे गेंद का इसमें एग्जांपल दिया हुआ है, तो गेंद को अगर हम लोग लात से मारेंगे, ठीक है, अगर गेंद को मारेंगे तो वो उसी दिशा में जाएगा, ठीक है, जितना हम लोग बल लगेंगे उस हिसाब से वो बढ़ेगा आगे, अगर ज़्यादा बल लगेंगे तो वो ज़्यादा तेज़ी में जाएगा। और अगर उसकी अगर उसकी जो हमने बल लगाया, बल लगाने की दिशा को अगर हम लोग चेंज कर, जैसे ऐसे मारेंगे तो उधर जाएगा, अगर इस तरीके से मारेंगे तो वो इधर जाएगा, ठीक है। तो दिशा भी किस पे डिपेंड करता है, बल की दिशा पे, ठीक है। तो जब हम लोग बल को अगर सूचित करते हैं तो उसको दिशा को भी सूचित करते हैं, उसकी मतलब दिशा को भी सूचित करना आवश्यक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक चीज़ ये इसमें बताने की कोशिश किएगा कि जो बल का जो प्रभाव है, जो बल का प्रभाव है वो उसकी परिणाम और दिशा दोनों पर निर्भर करता है, ठीक है। परिणाम और दिशा दोनों पर निर्भर करता है। चूँकि परिणाम के बारे में हमने बात किया, अगर बोले दिशा के बारे में तो जिधर हम लोग जो वस्तु को ऐसे मतलब जिस दिशा में चाहे उस दिशा में कर सकते हैं, ठीक है। अब जिधर हम लोग बल, जिधर बल लगाएंगे उधर वो वस्तु हो सकता है। मतलब कि ये कि जो बल का प्रभाव है वो सिर्फ परिणाम पे नहीं बल्कि उसकी दिशा पे भी निर्भर करता है, ठीक है। और बल के प्रभाव में हमने तीन चीज़ें जाना जो कि है इसमें, पहला कि उसके स्थिति, किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ला सकते हैं, उसकी दिशा में परिवर्तन ला सकते हैं, उसके आकार को हम लोग उसके आकार में भी परिवर्तन ला सकते हैं। तो बेसिकली इसमें यही था। और इसका जो बल का ऐसे मात्रक होता है वो न्यूटन होता है। बस एट क्लास में जो है वो इसमें इस टॉपिक से रिलेटेड इतना ही पढ़ना है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इसके बारे में, परिणामी बल के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे परिणामी यानी कि इसको इंग्लिश में नेट बोलेंगे, नेट फोर्स बोलेंगे। तो परिणामी बल एक्चुअली क्या है, तो देखिए यहाँ पे सपोज ये एक बड़ा सा कुछ भी अगर मान लें, जैसे अगर इसको गोदरेज वगैरह जो बड़ा सा अलमारी होता है उसको अगर हम मान लें इसको, ठीक है, इस प्रकार से है। और अगर इसको दो व्यक्ति है, मतलब दो व्यक्ति है जो इसको ढकेल रहा है, ठीक है, इस प्रकार से, और एक व्यक्ति और हम लोग लेते हैं, तो इस प्रकार से ये और ये दोनों मिलकर अगर ढकेल रहा है, सपोज अगर एक व्यक्ति इसको ढकेलेगा, ठीक है, इस अलमारी को, तो वो हिलेगा नहीं, चूँकि वो काफ़ी भारी होगा, ठीक है, तो वो हिलेगा नहीं। लेकिन अगर एक व्यक्ति है, ठीक है, लेकिन अगर उसके अलावा दो तीन व्यक्ति और, यानी एक व्यक्ति के एक व्यक्ति से अधिक अगर उस अलमारी पे अगर इसको ढकेला जाए तो ये खिसक सकता है, ठीक है। तो ये दोनों बल लगाए तब ये अलमारी खिसका, मतलब कि दोनों का बल ऐड हो गया और इस पे लगा तो ये खिसका, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलेंगे परिणामी बल। तो व्यक्तियों द्वारा जो लगाया गया बल है, ये सभी बल है, वो सभी बल को हम लोग बोलेंगे परिणामी बल, ठीक है। तो ये तो सिंपल ही था परिणामी बल, बस इसमें ये याद रखना है कि जो बहुत सारे बल लगा हुआ है एक ही दिशा में, ये भी बल लगा रहा है, ये भी बल लगा रहा है, और भी होता तो और भी बल लगा, तो उन सभी बलों को हम लोग बोलेंगे परिणामी बल, ठीक है। अगर ये विपरीत दिशा में होता, ठीक है, सपोज ये तो एक ही दिशा में लगा रहा है, लेकिन अगर ये विपरीत दिशा में होता, सपोज अगर एक कॉपी है, ठीक है, बुक है, मतलब इसी को अगर हम लोग समझ ले या फिर बुक समझ ले, तो अगर दो व्यक्ति एक इधर से खींच रहा है, एक इधर से खींच रहा है, ठीक है, तो अगर वो दोनों व्यक्तियों का बल अगर समान होगा तो वो ना तो इधर जाएगा ना तो इधर जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर जिधर बल अधिक होगा, वो जो बुक है या फिर कोई वस्तु होगा वो उसी दिशा में जाएगा, ठीक है। तो जहाँ पे जिधर बल अधिक होगा उधर जाएगा। तो सपोज अगर ये ज़्यादा लगाएगा तो इधर खिसक जाएगा, अगर ये लगाएगा तो इधर खिसक जाएगा। तो ये दोनों बलों के बीच में जो अंतर है, यानी दोनों बल बीच दोनों बल के बीच में जो अंतर है उसको बोलेंगे परिणामी बल। जैसे कि अगर ये हमारा बुक है, ठीक है, और एक इधर से खींच रहा है और एक इधर से खींच रहा है, ठीक है, इस बुक को, तो अगर ये मान लीजिए, सपोज मैं बता रहा हूँ, ये दस और ये दस बल लगा रहा है, ठीक है, तो ये तो खिंचाएगा नहीं क्योंकि दोनों का सेम बल है। लेकिन अगर ये बारह लगा देगा और ये दस ही रहेगा तो यहाँ पे ये दो ज़्यादा लगा रहा है, तो ये जो बुक है, ये जो बुक है वो इधर खिसक जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों बलों के बीच में जो अंतर है वो कितना है, बारह और दस का अंतर हो गया दो, तो यही हुआ आपका परिणामी बल। तो जब विपरीत दिशा में होगा तो जैसे अपने रस्सी जो होता है उसको कुछ इधर से खींचते हैं, कुछ इधर से खींचते हैं, ये खेल भी होता है। तो जो जहाँ मतलब सभी इधर पाँच छः व्यक्ति, इधर भी पाँच छः व्यक्ति है, ठीक है, अगर दोनों तरफ से बल मतलब इक्वल होगा तो वो किधर भी नहीं खिंचाएगा, लेकिन अगर जिधर भी बल ज़्यादा होगा वो उधर खींचा जाएगा। तो दोनों के बीच में जो अंतर होगा ना उसको हम लोग बोलेंगे परिणामी बल, ठीक है। तो परिणामी बल आप लोग समझ गए होंगे। तो बस इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे और बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। क्योंकि ये जो चैप्टर है काफ़ी लंबा और काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है, तो इसीलिए हम लोग इसको इस प्रकार से ही समझेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर से कीजिएगा। चलो पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।